दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि 2022 के अंदर आप भी दोस्तों अपनी YouTube videos को प्रमोट करने के लिए एक google ads का कैंपेन कैसे बना सकते हैं और google ads का कैंपेन बना के दोस्तों आप भी अपनी YouTube videos को google ads की मदद से प्रमोट कर सकते हैं, अपने चैनल को फास्ट ग्रो कर सकते हैं। अगर आप भी दोस्तों एक यूट्यूबर है, आपने कोई नया YouTube channel स्टार्ट किया है और आप भी दोस्तों अपने YouTube videos को google ads की मदद से प्रमोट करके अपने चैनल को फास्ट ग्रो करना चाहते हैं तो ये वाला वीडियो आपके लिए, वीडियो को पूरा देखना। और दोस्तों अगर आप मेरे साथ मिलकर ऐसे वीडियोस लगातार देखना चाहते हैं, आप फ्री में डिजिटल मार्केटिंग, फेसबुक मार्केटिंग सीखना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। नीचे जो आपको रेड बटन का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उस बटन पर क्लिक करके जो आपको बेल आइकन का बटन दिख रहा है इस बटन पर जरूर प्रेस कर देना ताकि मेरे आने वाले हर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहे।
सबसे पहले देखिए दोस्तों, अगर आप google ads की मदद से अपनी वीडियोस को प्रमोट करना चाहते हैं तो आपको करना क्या है, गूगल में विजिट करना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है दोस्तों google ads और सिंपली दोस्तों आपको सर्च बटन पे क्लिक कर देना है। सर्च बटन पे दोस्तों जैसे क्लिक करोगे यहाँ पे आप देख सकते हैं गूगल के अंदर आपके सामने एक फर्स्ट Official website है। सिंपली आपको इस Official website पे क्लिक कर देना है। Official website पे दोस्तों जैसे क्लिक करोगे ads google dot com का जो वेबसाइट है वो आपके सामने ओपन हो चुका हो चुका है और इसी वेबसाइट का यानी कि इसी प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करके आप अपनी वीडियोस को google ads की मदद से प्रमोट कर सकते हैं। सिंपली देखिए, अगर आपको प्रमोट करना है तो आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको साइन इन का ऑप्शन दिखेगा, आपको साइन इन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और साइन इन वाले ऑप्शन पे दोस्तों जैसे क्लिक करोगे आपका अगर कोई गूगल एड अकाउंट आपने ऑलरेडी बना रखा है तो वो आपके सामने ओपन हो जाएगा और अगर आपने कोई google ads का अकाउंट नहीं बना रखा तो आपको सबसे पहले अकाउंट बनाना पड़ेगा। अगर आप इसके ऊपर भी वीडियो देखना चाहते हैं तो ऑलरेडी मैंने वीडियोस अपलोड कर रखे हैं, आप जाके उनको देख सकते हो और लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे रहा हूं, आप डिस्क्रिप्शन में लिंक पे क्लिक करके भी आप ये वाला वीडियो देख सकते हो कि आप अपना google ads का अकाउंट कैसे सेटअप करोगे। ओके, तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं मेरा google ads का अकाउंट ओपन हो चुका है और ये एक मैनेजर अकाउंट है, तो इसमें आप यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी सारे google ads अकाउंट ओपन हो चुके हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैं एक जो google ads अकाउंट है मैं उसको चूज कर लेता हूँ। तो ये देखिए मैंने इस पर जैसे क्लिक किया, तो ये देखिए मैंने इस पर जैसे क्लिक किया, आप यहाँ पे देख सकते हैं google ads का जो डैशबोर्ड है वो आपके सामने खुल चुका है और इसी डैशबोर्ड की मदद से आप अपने एक नए कैंपेन को बनाएंगे। अगर आपके पास कोई पुराने कैंपेन्स है तो उनको भी मैनेज कर सकते हैं। कैंपेन बनाने के लिए दोस्तों आपको करना क्या है, आप अपनी वीडियो को अगर प्रमोट करना चाहते हैं तो सिंपली आपको यहाँ पे देखिए सबसे पहले प्लस का बटन दिखेगा, प्लस वाले बटन पे क्लिक कर दो, नए कैंपेन पे क्लिक करो और न्यू कैंपेन पे जैसे जैसे क्लिक करोगे आपके सामने जो google ads के गोल है वो आपके सामने आ जाएंगे। यहाँ पे देखिए ऑब्जेक्टिव के आपके सामने आ चुके हैं, तो इनमें से कोई भी ऑब्जेक्टिव आपको चूज नहीं करना है क्योंकि हम किसी बिजनेस को प्रमोट नहीं कर रहे। अभी आपको ऑब्जेक्टिव चूज करना है, यहाँ पे लास्ट वाला create a campaign without goals, इस पे आपको क्लिक कर देना है।
जैसे इस पे क्लिक करोगे देखिए दोस्तों अब आपके सामने कैंपेन टाइप के ऑप्शन आ जाएंगे कि कैंपेन टाइप चूज करो, आपको कौन सा कैंपेन टाइप रन करना है। तो हमारा कैंपेन टाइप है वीडियो, यानी कि वीडियो हम प्रमोट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए लास्ट में आपको वीडियो का ऑप्शन दिख जाएगा। तो सिंपली आपको वीडियो पे क्लिक करना है और वीडियो पे दोस्तों जैसे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू वाले बटन पर जैसे क्लिक करोगे अब आपके सामने यहाँ पे देखिए कैंपेन सब टाइप का ऑप्शन भी दिखेगा कि कैंपेन सब टाइप आपका क्या रहने वाला है। तो यहाँ पे हम रखेंगे कस्टम वीडियो कैंपेन और बाकी आप यहाँ पे और भी सब टाइप देख सकते हैं, इनमें से आपको कोई भी चूज नहीं करना, आपको यहाँ पे कस्टम वीडियो कैंपेन रखना है जिसके अंदर हमारे सामने सारे के सारे सब टाइप आ चुके हैं। हम अपनी मर्जी से कोई भी सब टाइप चूज कर सकते हैं। तो ये देखिए ये हमने क्लिक किया और अब आपको कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू वाले बटन पर दोस्तों जैसे क्लिक करोगे यहाँ पे आप देख सकते हैं क्रिएट your campaign का जो ऑप्शन है वो आपके सामने आ चुका है और अब दो स्टेप्स में हम अपने कैंपेन को कंप्लीट करेंगे। ओके, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए दोस्तों आपको यहाँ पे जनरल सेटिंग्स का ऑप्शन दिखेगा। तो यहाँ पे आपको कैंपेन टाइप के अंदर आपको कोई चेंजेस नहीं करना। कस्ट, जो कैंपेन नेम है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। कैंपेन नेम है दोस्तों अगर आपको डा-, आ, कुछ डालना है, यानी कि आप अपने किसी वीडियो को प्रमोट कर रहे हैं तो उसका नाम आप यहाँ पे डाल सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे दोस्तों डाल देता हूँ वीडियो वन। अगर आप चाहो तो अपने चैनल, वीडियो का नाम भी डाल सकते हो। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको देखिए बिड का ऑप्शन दिखेगा। तो यहाँ पे आपको मैक्सिमम सीपीवी रखना है। उसके बाद दोस्तों अगला ऑप्शन दिखेगा यहाँ पे आपको बजट एंड डेट्स का। तो बजट एंड डेट्स में दोस्तों आप ये भी चूज कर सकते हो कि आपका कितना बजट रहने वाला है और कितने दिन तक आप अपने कैंपेन को रन करने वाले हो। तो यहाँ पे देखिए कैंपेन टोटल्स पे आपको क्लिक करना है और मैं आपको बोलूंगा यहाँ पे आप डेली बजट रखिए और डेली बजट पे चूज करके आपको यहाँ पे जितना भी आपको डेली बजट स्पेंड करना है वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। उसके बाद दोस्तों नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और अब आपको यहाँ पे नेटवर्क्स का ऑप्शन दिखेगा। नेटवर्क्स में दोस्तों यहाँ से आप हटा लो लास्ट में video partners on display on the display networks, यहां से आप हटा लो, बाकी दोनों नेटवर्क्स आपको रहने देना है। उसके बाद दोस्तों अगला ऑप्शन आपको दिखेगा लोकेशंस का। तो लोकेशंस में तीन ऑप्शन आपको दिखेंगे, ऑल कंट्रीज का, इंडिया का, और अगर आप चाहें तो अपनी खुद की लोकेशंस भी यहाँ पे डाल सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे दोस्तों राजस्थान डालता हूँ, राजस्थान इंडिया, तो मैंने यहाँ पे राजस्थान चूज किया और अब मेरा जो वीडियो ऐड है वो सिर्फ और सिर्फ राजस्थान के लोगों को देखने वाला है। तो इस प्रकार से आप अपनी लोकेशन भी चूज कर सकते हो। अगला ऑप्शन दिखेगा यहाँ पे लैंग्वेज का। तो लैंग्वेज में अभी दोस्तों मैं आपको बता दूं यहाँ पे ऑल लैंग्वेज हो रखी है, यानी राजस्थान में जो भी लैंग्वेज बोलने वाला आदमी है उन सबको मेरा ऐड दिखेगा। लेकिन अगर मैं चाहूँ तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ हिंदी वाले लोगों को अपना ऐड दिखा सकता हूँ। जैसे दोस्तों यहाँ पे आप फिल्टर्स कर रहे हैं वो सारे फिल्टर्स आपको यहाँ पे भी दिखेंगे। तो इस चीज़ का ध्यान रखना, आपकी ऑडियंस थोड़ी बड़ी होनी चाहिए। अगर आप जितनी छोटी ऑडियंस रखेंगे आपका जो क्लिक क्लिक पर कॉस्ट है वो भी आपका बहुत बड़ा यानी कि बहुत ज़्यादा आने वाला है। तो ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस को आप अपना ऐड दिखाइए ताकि आपका जो पैसा है वो कम कटेगा। उसके बाद दोस्तों अगला ऑप्शन दिखेगा आपको यहाँ पे कंटेंट का, कि कंटेंट के अकॉर्डिंग आप अपनी वीडियोस को टारगेट कर सकते हो। तो इसके अंदर आपको कोई चेंजेस नहीं करना। रिलेटेड वीडियोस का नया ऑप्शन दिख रहा है आपको youtube के अंदर, जो youtube ने अभी सॉरी google ads ने अभी डाला है। अगर आप चाहे तो इसको यूज़ कर सकते हो, अदरवाइज इसको स्किप भी कर सकते हो। YouTube रिलेटेड वीडियोस में आपको क्या ऑप्शन मिलेगा, आप रिलेटेड वीडियोस को भी प्रमोट कर सकते हो, यानी कि आपके चैनल पे और कोई वीडियोस हैं तो आप उनको भी प्रमोट कर सकते हो। लेकिन मैं इसको छोड़ूंगा क्योंकि इसकी वजह से मेरा जो एक वीडियो का सीटीआर है वो ख़राब हो सकता है। उसके बाद दोस्तों एडिशनल ऑप्शन दिखेगा। एडिशनल ऑप्शन में डिवाइसेस आप चूज़ कर सकते हैं कि कौन से डिवाइस में आपको जो है अपना ऐड दिखाना है। तो टीवी स्क्रीन से आप हटा सकते हो, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि यहाँ पे टीवी स्क्रीन पे कौन वीडियो देखता है। उसके बाद दोस्तों एड शेड्यूल और आपको थर्ड पार्टी मेजरमेंट का ऑप्शन दिख रहा है, इसके अंदर आपको कोई चेंजेस नहीं करना। अगला ऑप्शन दिख रहा है दोस्तों आपको एड ग्रुप नेम का। अगर आप चाहें तो एड ग्रुप नेम डाल सकते हो, अदरवाइज इसको आप स्किप कर सकते हो। अगला ऑप्शन दिखेगा दोस्तों पीपल्स का। पीपल्स के अकॉर्डिंग जो है आप अपनी ऑडियो को अपने वीडियो को टारगेट कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए पीपल्स में आपको सबसे पहले डेमोग्राफिक का ऑप्शन दिखेगा। इसके अंदर आप ये भी चूज कर सकते हो कि दोस्तों कौन सी एज तक के लोगों को आप अपना वीडियो दिखाना चाहेंगे। तो यहाँ पे देखिए जो भी आपको करना है, मेल्स और फीमेल्स को करना है, पेरेंट्स है या नहीं है उनके अकॉर्डिंग आपको करना है। आप उनकी इनकम के अकॉर्डिंग भी टारगेट कर सकते हैं। अगर आप चाहे तो उसको कर सकते हो, अदरवाइज छोड़ भी सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पे ऑडियंस सेगमेंट का ऑप्शन दिखेगा। आप इसको अगर चाहें तो ऑडियंस सेगमेंट की मदद से भी टारगेट कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको बोलूँगा ये मत करिए। अगर आप किसी भी वीडियो को दोस्तों अपने वीडियो को YouTube पे प्रमोट करना चाहते हैं तो मैं आपको दो बोलूँगा, दो ऑप्शन बोलूँगा। पहला तो दोस्तों आप कीवर्ड्स के अकॉर्डिंग टारगेट करो और दूसरा अगर आप चाहें तो प्लेसमेंट के अकॉर्डिंग टारगेट कर सकते हो। अगर आप प्लेसमेंट के थ्रू टारगेट करोगे तो आप उन चैनल्स पे अपनी वीडियो को दिखा सकते हो जिन चैनल्स के ऊपर आपकी वीडियो से रिलेटेड वीडियोस ऑलरेडी अपलोड होते हैं, तो आप उनके नीचे आप अपना वीडियो लगा सकते हो। या फिर दोस्तों दूसरा ऑप्शन आपके सामने ये भी है कि आप कीवर्ड्स के अकॉर्डिंग अपने वीडियो को टारगेट कर सकते हो। मैं आपको बोलूँगा कीवर्ड्स के अकॉर्डिंग टारगेट करिए, क्योंकि जब कोई वीडियो देखना चाह रहा है तभी आपका वीडियो वहाँ पे आना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए वेबसाइट कैसे बनाएं, हम लोग यहाँ पे कीवर्ड डालते हैं क्योंकि ये हमने टाइटल के अंदर डाला था। और सिंपली आपको करना क्या है, सर्च बटन पे क्लिक कर देना। ये देखिए मैं यहाँ पर नीचे डालता हूँ और सर्च बटन पे क्लिक करता हूँ, तो अब इससे रिलेटेड जो भी कीवर्ड्स होंगे वो सारे के सारे आ जाएंगे। आपको ऑल कीवर्ड्स पे क्लिक करना है और ये देखिए सारे कीवर्ड्स आपके सामने यहाँ पे आ चुके हैं। तो इस प्रकार से आप अपने कीवर्ड्स को लगाओ और उसके ऊपर आप टारगेट कर दीजिए अपनी वीडियो को, ताकि आपका वीडियो जब आ, उन लोगों के सामने आएगा जब ये कीवर्ड्स कोई सर्च करेगा। तो इस प्रकार से आप कीवर्ड्स के अकॉर्डिंग अपनी वीडियो को टारगेट करो। बिडिंग ऑप्शन अब आपको दिखेगा, यहाँ पे बिडिंग ऑप्शन आपको कितना लगाना है, तो यहाँ पे देखिए जीरो पॉइंट यहाँ पे ट्वेंटी फाइव पैसा आप लगा सकते हो, या फिर आप फिफ्टीन पैसा लगा सकते हो, ट्वेंटी पैसा लगा सकते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है।
यहाँ पे अब आपके सामने लास्ट ऑप्शन दिखेगा और वो है दोस्तों आपका वीडियो यूआरएल का। यहाँ पे वो वाला वीडियो यूआरएल पेस्ट कर दीजिए जिसको आप प्रमोट करना चाहते हो। तो मैं यहाँ पे कंटेंट पे जाता हूँ और ये मेरा चैनल है, इसके ऊपर जो वीडियोस हैं उनको से उनको यहाँ से मैं ले लेता हूँ। तो ये देखिए इस वीडियो के मैं ऊपर आता हूँ, देखिए मैं इसका जो लिंक है वो यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी लिंक एड्रेस। अदरवाइज यहाँ पे भी आपको वीडियो का लिंक दिख रहा है, इसको कॉपी कर लो और यहाँ से आपको आना है, सिंपली आपको यहाँ पे पेस्ट करना है, ठीक है। जैसे पेस्ट करोगे ये वीडियो आपका यहाँ पे आ चुका है। अब आपके सामने यहाँ पे दो ऑप्शन आ रहे हैं दोस्तों वीडियो एड फॉर्मेट का, आपको स्किपेबल चलाना है या फिर फीड के अंदर यानी कि डिस्कवरी चलाना है। तो मैं आपको बोलूँगा बेस्ट रिस्पॉन्स चाहिए तो आप फीड में लगाइए ताकि आपका वीडियो अच्छा खासा चलना चाहिए। अब देखिए दोस्तों आपके सामने और कुछ चीज़ें आ चुकी है। अगर आप अपने वीडियो को कीवर्ड्स के ऊपर लगा रहे हैं तो आपको यहाँ पे मिनिमम सीपीवी 34 पैसे तक रखनी पड़ेगी। अब 34 पैसे आप इसको एक बार अप्लाई कर दो और यहाँ पे ये मत समझना कि 34 पैसे ही आपका कटेगा, नहीं, ऐसा हो सकता है। देखिए 18 से 35 पैसे के बीच में आपसे चार्ज कटेगा, कभी किसी का 15 पैसे भी कट सकता है, 18 पैसे भी कट सकता है, 20 पैसे भी कट सकता है। तो ये google ads के ऊपर डिपेंड करता है। इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कीवर्ड्स के ऊपर टारगेट करो, थोड़ा आपका सीपीवी बढ़ जाएगा लेकिन आपको रिजल्ट और रिस्पॉन्स अच्छा मिलेगा। तो ये आपके लिए एक ऑप्शन है, यहाँ पे आप पता कर लेना कि आप कितना पैसा लगा रहे हो और कितना चार्ज आपका कटेगा, कितने लोगों का आपका जो वीडियो है वो दिखेगा। यहाँ पे देखिए व्यूज़ भी आपको दिख रहा है। अगर आप कीवर्ड्स से हटा लोगे यहाँ पे तो कीवर्ड्स जैसे हटाओगे देखिए आपका जो कॉस्ट है वो कम हो जाएगा। मैं यहाँ से कीवर्ड्स हटा लेता हूँ और देखिए मैं इसको एरो पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे कीवर्ड हट गया, ये देखिए आपका जो कॉस्ट है वो 16 पैसे पे ही आ चुका है। तो इस प्रकार से आप इनकी जो कॉस्ट है वो भी घटा सकते हो, लेकिन मैं आपको बोलूँगा कीवर्ड से हटा लोगे तो आपका वीडियो सेंसलेस है, कहीं भी चल सकता है। मैं आपको बोल रहा हूँ कि लोग YouTube के अंदर ऐसे ऐसे वीडियोस बनाते हैं कि 0.5 पैसे में आपको एक व्यू मिल जाएगा, तो वो बिल्कुल गलत है, ऐसा कभी नहीं होने वाला है। 5 पैसे में कभी कोई वीडियो ऐड चले नहीं, चलने वाला बिल्कुल भी नहीं है। जो भी आप कर रहे हो, बना रहे हो, उसके बारे में सारी जानकारी आपको यहाँ पे मिल जाएगी और ये एकदम रियल जानकारी आती है। हाँ, थोड़ा बहुत एवरेज है, ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन यही कॉस्ट आपसे ली जाएगी google ads के थ्रू। ओके, चलिए अब इस वीडियो को अगर प्रमोट करना है तो हेडलाइन आप लिख ले लिख लीजिए। हेडलाइन के लिए आपको करना है कि यहाँ पे आप दोबारा से जाइए अपने वीडियो के ऊपर और ये देखिए हेडलाइन, इसको कॉपी कर लो, सिंपली आपको हेडलाइन में पेस्ट करना है। उसके बाद दोस्तों डिस्क्रिप्शन में भी अगर चाहे तो सेम पेस्ट कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन सेकंड में डू शेयर एंड सब्सक्राइब लिख लो, ठीक है।
And share, do share and subscribe, ठीक है। इस प्रकार से आप अपना सेकंड डिस्क्रिप्शन लिख सकते हो। अगला ऑप्शन देखिएगा ऐड नेम का, कुछ नहीं करना, आपका काम कंप्लीट हो गया। क्रिएट कैंपेन के ऊपर आप क्लिक कर दीजिए। क्रिएट कैंपेन पे दोस्तों जैसे क्लिक करोगे, congratulation your campaign is ready now. And यहाँ पे आप देख सकते हैं अपने कैंपेन को रिव्यू कर लो थोड़ा बहुत कि आपने जो सेटिंग्स डाली है, वो जो काम किया है वो सही है कि नहीं। और जैसे आपका काम कंप्लीट होता है कंटिन्यू टू कैंपेन पे आप क्लिक कर दीजिए। जैसे दोस्तों आप कंटिन्यू टू कैंपेन पे क्लिक करोगे, आपका जो कैंपेन है वो यहाँ पे google ads के अंदर सबमिट हो जाएगा। जैसे दोस्तों google ads के अंदर आपका कैंपेन सबमिट होता है, कुछ टाइम यानी कि 24 आवर्स लग सकते हैं आपके कैंपेन्स को अप्रूव्ड होने में, 48 आवर्स भी लग सकते हैं, 72 आवर्स भी लग सकते हैं। अगर आप जल्दी इस कैंपेन को चलाना चाहते हो तो आप google ads कस्टमर केयर पे भी फ़ोन कर सकते हो और मैनुअल रिव्यू भी करवा सकते हो। ये देखिए आपका वीडियो यहाँ पे ऐड हो चुका है। अब इसके लिए अगर आप इसको चलाना चाहते हो तो आपको करना क्या है, यहाँ पे आप जाइए और यहाँ पे बिलिंग में जाके आप अपना पेमेंट करिए। जैसे आप पेमेंट करोगे आपका जो ऐड है वो चलना शुरू हो जाएगा।
तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आज का मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और आपने दोस्तों स्टेप बाय स्टेप ये भी सीख लिया होगा कि 2022 के अंदर आप भी दोस्तों अपने वीडियोस को प्रमोट करने के लिए एक google ads का कैंपेन कैसे बना सकते हैं। वीडियो दोस्तों अगर आपने पूरा देखा है और अभी भी आपको वीडियो से रिलेटेड कोई सवाल जवाब है तो आप मुझे नीचे कॉमेंट्स बॉक्स में कॉमेंट कर सकते हो और जो भी आपके सवाल है, जो भी आपके डाउट्स है वो आप मुझसे पूछ सकते हो। आपको अगला वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए आप दोस्तों वो भी मुझे नीचे कॉमेंट्स बॉक्स में कॉमेंट कर सकते हो। और अगर आपने दोस्तों वीडियो पूरा देखा है, वीडियो आपको अच्छा लगा है, मेरे वीडियोस आप लगातार देखना चाहते हैं, आप वीडियोस मेरे लगातार देख रहे हैं, तो एक मिनट का टाइम निकाल के ये वाला वीडियो आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कर देना। दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए और चैनल को सपोर्ट और सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।